संसथ की लोक लेखा समिती नोट बंदी से जुड़े मुद्धे पर प्रधान मंत्री को भी तलब कर सकती है लेकिन ऐसा तब होगा जब समिती इस मुद्धे पर पहले से तलब की अधिकारियों के जबाब से संतुष्ट नहीं होगी समिती ने इस बैंक आफ इंडिया के गवर्नर उर्जित पटेल सहित वित्त मंत्राले के वरिष्ट अधिकारियों को 20 जनवरी से पहले अपना जबाब देने को कहा है संसत की लोक लेखा समिती के चेर्मेन केवी थमस का कहना है कि जिस देश में कैसलेस की बात की जा रही है वहाँ पर कॉल ट्रॉप की समस्या आज तक बरकरार है सरकार इस पर अभी तक काबुन नहीं पा सकी है ऐसे में भला सरकार कैसे कैसलेस और ओनलाइन ट्रांसाक्शन की बात कर सकती है 20 जनवरी को समिती वित्मंत्राले और उर्जित पतेल से मिले जबाब पर विचार करेगी इस दोरान वित्मंत्राले के अधिकारियों के साथ पतेल खुद भी मौजूद होंगे अगर समिती उनके जबाब से संतुष्ट नहीं होती है तो फिर प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी को नोट मंदी पर जबाब देने के लिए बुलाया जाएगा हलाकि थॉमस के मुताबिक नोट मंदी के अईलान के बाद वह खुद इस मुद्दे को लेकर प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी से मिले थे उनसे इस पर सवाल किया गया लेकिन उस वक्त पीम ने 50 दिनों का वक्त मागा था और कहा था कि दिसंबर के अंतर तक स्थिती सामान ने हो जाएगी लेकिन आज तक भी स्थिती सामान ने नहीं हो सकी है एटिम खाली पड़े हैं थॉमस ने पीम मोधी पर देश की जंता को गुमराह करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि पीम मोधी बार बार अपने गलत फैसले को सही ठहराने की कोशिस में लगे हैं संसत की लोक लेखा समिती ने नोट बंदी के इस हैं मुद्दे पर खुद ही संग्यान लिया है समिती कैक की रिपोर्ट की जाच परह करती है साथ ही लोक लेखा समिती को किसी भी मामले में सामिल किसी भी व्यक्ति को बुलाने का अधिकार है